नमस्कार मैं हूँ पूझा राठोर शर्मा आप देख रहे हैं संजीवनी एक ऐसा शोग जहां हर रोज होती है आपकी सेहत की बाद डॉक्टर प्रताप चौहान के साथ आज हम संजीवनी में महिलाओं से जुड़ी एक ऐसी बिमारी के बारे में बात करेंगे जिसके केसिज लगातार पड़ रहे हैं और ज्यादतर महिलाएं इस बिमारी से अंजान हैं कौन से है वो बिमारी आए देखते हैं प्या आपको पीरेड्स के दौरान जरूरत से ज्यादा ब्लीडिंग होती है तो इसे नजर अंगाज ना करें ये गंभीर रोप का लक्षर भी है और सेहत के लिए खतरनाग भी देखिए मेरे साथ संजीवनी दौर प्रताब चोहान आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो आज डौर चोहान हमने टौपिक लिया है एंडोमेट्रियोसिस जी आखरी बिमारी क्या है इसके लक्षन क्या है और क्या वाकई बिमारी खतरनाग साबित हो सकती है देखिए बहुत अच्छा टौपिक है और इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोगों को मालूम भी नहीं होगा कि रोग होता क्या है खासतोर से महिलाओं को मैं एड्रस करूंगा और महिलाओं में जो गरभाशे होता है यूटरस जिसको हम बोलते है उसके जो अंदर की लाइनिंग होती है उसको एंडोमेट्रियोसिस तो कहां बनेगी यूटरस के बाहर बनेगी ओवरी में बनेगी कभी कभार किसी फैलोपीन ट्यूब जो आती है उसमें बनती है और कभी कभी पैल्विक रीजन जो होता है उसके बाहर भी ये डेवलप हो सकती है को जो बाहर के ओर्गंस होती है तो एंडोमेट्रियों टिसू ज होते हैं उसके साथ ब्लीडिंग होती है तो यह भी उसके साथ नस्ट हो जाती है यह जो लेयर बनी वहां पर यह टिशू बनी लेकिन उसके बाद महां पर कुछ निशान रह जाते हैं जिसको सकार्स कहते हैं लक्षन अगर हम देखें लक्षनों को थोड़ा समझना पड़ेग यूरिन करते समय जो है पेन होता है के लोगों को स्टूल पास करते समय भी काफी पेन होता है पीरिट्स के दोरान अगर ज्यादा ब्लीडिंग हो रही है या फिर ब्लोटिंग हो जाती है नौसिया के बर वोमेटिंग आने की इच्छा आपको होती है और इसके साथ साथ में कि कोई जानलेवा रोग है ये लेकिन डेफिनेटली अगर फर्टिलिटी बच्चे आपको प्लेनिंग करनी है उसमें डेफिनेटली अर्चन बनता है घवराना नहीं है अगर आपको एंडोमेट्रियोसिस है तो जीवा में संपर करिए जीवा का सेहत का नंबर आपके पास है डाइल करके हमारे डॉक्टर से आप कंसिल्टेशन बुक करें और आपको मैं ये बता दू कि हमारे यहां ये गाइनेकोलोजी का एक अलग से डिपार्टमेंट भी है उसमें बहुत अच्छी लेडी डॉक्टर्स भी है अगर आपको उनसे भी डारेक्ट बात करनी है तो लेकिन अब से थोड़ी ही दिर के बाद डॉक्टर चोहान क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं अंडिमेट्रियोसिस की तो आखिर ये किन महिलाओं में सबसे ज़्यादा तर देखा जाता है इनके लक्षन क्या होते हैं और साथी सवाल ये भी क्या ये अनुवानशिक बिमारी ह देखिए जैसा मैंने आपको बताया अभी कि सबसे पहले मैंने समझाया कि बिमारी होती क्या है और अगर हम आयरवेद की बात करें क्योंकि हमारा ये शो आयरवेद पर अधारिध होता है मुख्यूरूप से तो आयरवेद में एक पूरा एक सेट अफ डिजीजिस को बोलते है योनी व्यापद यानि के जो आपके जो रिप्रोड़क्टिव और गन से संबंध या फीमेल रिप्रोड़क्टिव सिस्टम जो है उससे रिलेटेड जो रोग होते है वो आयरवेद में बहुत अच्छी तरह से डिस्क्रिप्शन है एंडोमेट्रियोस को हम जो है वातिक योनी व्यापद करके एक रोग आता है वातिक योनी व्यापद उससे हम इसको कंपेर करते हैं और डेफिनिटली आयरवेद के अनुसार क्योंकि वात शब्द उसमें आ रहा है तो वात का ही इसमें प्रधान प्रकोप मिलेगा आपको अक्षर हमारे शरीर में कहीं भी जो है अपान वाईयू एक होती है अपान वाईयू नहीं के नाभी के नीचे जो एक हमारा जो पोर्षन है उसमें लोबर अब्डॉमेंट में जो अपान वाईयू रहती है वो इसमें डिस्टरब होती है उसका इन्वाल्मेंट इसमें होता है इसलिए जो है एक तो वात वर्दक यह तो जो आपको नहीं करना चाहिए और वातवर्दक लाईफ स्टाइल भी आपकोनहीं करना है तो जिस महिला को यह प्रॉब्लम हो यह उसके लिए हमें VOICE ध्यान डखना है कि कोई भी ठंडी चीजें बहुत जादा क्रंची क्रिस्पी चीजें बहुत ज़ुआ ज़ुआ ज् देखने को मिलती है मानसिक तनाव को हम बार बार आपको याद दिलाते हैं आज बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे आते हैं हमारे पास जिनका रूट कॉज कहीं भी जो है मेंटल स्ट्रेस उनकी है कोई किसी तरह का जो है इमोशनल ट्रॉमा उनकी लाइफ में चल रहा है और आईरवेद में एक और विशे लिखा है कि जो हमारे बॉडी में कुछ नेचुरल अर्ज होते हैं जिसको हम कहते हैं वेग तो यह जो वेग हैं जिनको हमें होल्ड नहीं करना चाहिए अधारणिये वेग इसको आईरवेद में कहा गया है जैसे मालो आपको छींक आ रही है तो छींक को नाक बंद करके रोकना नहीं है डकार आ रही तो उसको रोकना नहीं तो ऐसे जो हमारे अधारणिये वेग तेरा परकार के होते हैं शरीर में उनको जो हम forcefully रोकते हैं वो भी एक कारण endometriosis में बनता है चले स्पीच हमारे साथ संजीवनी दर्शक तुड़ गए हैं गोरखपूर से रवी हैं रवी पूछिए सवार नमस्कार मैं रवी बात कर रहा हूं जी नमस्कार सब्सक्राइस का रोग जो है वो काफी डिफिकल्ट रोग है आपने जो अगर इसके बारे में नहीं अभी ज्यादा जानकारी प्राप्त किये तो आप थोड़ा जानकारी प्राप्त करेंगे लेकिन अच्छी बात है सभी दर्शकों को मैं बता रहा हूं अभी कुछ वर्षों से जो है हमने बहुत रिशर्च करके कई रोगों के अलग-अलग प्रोग्राम बनाएं उसमें एक सुराइसिस मेनेजमेंट प्रोग्राम हमारा बहुत-बहुत सफल है काफी सक्सेस्फुल इसमें रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं तो एक तो मैं आपसे निवेदन करूँगा ये प्रोग्राम से क्या है मतलब के वहां पर ऐसा नहीं कि आप आये आपसे कंसल्टेशन की और हमने दवाई दे दी आप अपने घर हम अपने घर ये बात नहीं है इसमें आपका पू आपके साथ कर रहे होते हैं क्योंकि मैंड के लेवल पर आजकल बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम है तो मैंड वेल बिंग सेशन आपका अलग होगा योगा चारिये एक और जुड़ जाते हैं इसमें जो कि ऑनलाइन आपको योगासन वगरा भी बताते हैं तो कहने का मतल सेशन आपके साथ कर रहे होते हैं और अपका फिर प्रॉपर एक डॉट्यूमेंट किया जाता आपका क्या था शुरू में एक पासी स्कूर होता है पासी स्कूर पहले कितना था फिर यदि पहले में ने उसके बाद कितना हुआ तो वह तरह से जो हम से जो हम कहते हैं इसको दोक्यूमेंट करके और फिर एसेस्मेंट उसकी होती है वो पूरे रिजल्ट्स देखते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट है तो आप से मेरा निवेदन है देर मत कीजिए इधर उधर मत भटकी कहीं पर भी सुराइसिस के जो पेशेंट हैं वो हमारे इस मैनेजमेंट प्रो चाहिए देखे जैसा अभी हमने आपको बताया के आयरवेद में वात के कारण ही रोग होता है बात दोश आप से लोग समझते हैं और वात वर्दक लाइफस्टाइल और वात वर्दक डाइट आइट आपको अवाइड करना है अगर हम इसको थोड़ा सा और डिटेल में जो आपका लोवर अब्डॉमिन है अपान वाइउ जहां पर है उसकी जो वृद्धी होती है इसके अलावा अगर लाइफस्टाइल में तो रात को आप बहुत देर तक जागते हैं या फिर जो है बहुत ज्यादा जो है आपका पूरा एक रिदम जो बॉड़ी का जिसको हम आपके डिस्ट्रब हो चुकी है खाने का टाइम नहीं है मतलब कभी लंच आपने बारे बजय किया कभी दो बजय किया कभी किया यह इनी इर्रेगुलर सं पास Fr तो यह तमाम जो कारण हैं और इनके साथ जो डाइट जो जुड़ी हुई है, लाइफस्टाइल जुड़ा हुआ है, जिसको हम वात कहते हैं, वात के साथ जो जुड़ी है, उसको आपको अवाइड करना चाहिए, और इसके विपरीत, जो बात को दो है, थोड़ा शांत करती ह उन चीज़ों को आपको अपने डाइट में और लाइफस्टाइल में इंक्लूड करना चाहिए और आए आप जानते हैं आज का जीवा मंत्र डॉक्टर चौहान एंडियो मिट्रोसिस के लगफ़क कितने केस ओस्तन हम देख लेते हैं और दूसरी बात ये कि आखिर आइरवेद में इस काराज किस तरह से किया जा सकता है क्या महिलाओं में ये समस्य लगतार बढ़ रहे हैं देखिए जहां तक नंबर्स की बात करें तो आजकल वैसे तो आजकल इसकी जागरुकता थोड़ी बढ़ी है लेकिन फिर भी सिटीज में ज्यादा है जो महिलाओं में रहती हैं चोटे कस्मों में रहती हैं उनको समझ नहीं आता है ये रोक है क्या हूं समझती है वस ऐसी पेन हो रहा है कोई पेन किलर खा लेते हैं लेकिन फिर भी मैं देखू पिछले गर दो-तिन वर्स का हम में करती भी नहीं है कहीं न कहीं वो बस अपना कुछ लोकल दवाईयां लेकर काम चलाती है लेकिन जब हम इसको अच्छी तरह से समझ करके पूरा डेटा करके देखते हैं और प्रापर डाइगनोसी इसका करते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि आयरवेद में बहुत अच्छे र बछे कि आयरेवेद में लोग में ज के करते हैं Toh उसके पुरापर स्टैपस होते हैं चिकेसा की सबसे पहले स्टैप निदान परिवर्जन आपको मैं पहले भी कही अपनाले समझाया और स्देश्राकर टाइबाना डीट मेला लाइफ स्टैल में माइंड मैं उसको अचाना करते हैं वातानुलोमन करते हैं अपानुवाई उसको कैसे बाहर निकालना है और जो वातज योनी व्यापद की जो ट्रीटमेंट हमारे आयरवेद में पूरी लिखी है उसको समझ करके परस्नलाइज दवाईया बना करके पेशिंट को दी जाती है इंफ्लमेशन जिसको शोथ कहते हैं आयरवेद में एंटी इंफ्लमेटरी भी इसमें मेडिसन्स दी जाती है और जैसा मैंने कहा कि शोधन जिसमें पंच करम आता है वो चिकितसा भी बहुत लाब करोती है एक प्रॉपर जो है मैं कहूं तो काफी इंटेंसिव काम है और काफी हम लोग इसमें मेहनत करते हैं इसलिए बहुत अच्छे रिजल्ट हमें मिलते हैं तो अगर आपको यह रोग है एंडोमेटरीसिस का तो डरना नहीं है जीवा से जुड़िए प्रॉपर कंसल्टेशन कर लिए उसका प्रॉपर लिए अरवेदिक उपचार करने हैं टेंशन लेने से सेहत नहीं बनेगी सेहत बनानी हैं तो सेहत का नमबर मिलाएं जो है 01294040404 और डॉक्टर चौहान की टीम की डॉक्टर से बात कर गुड हेल्थ पाएं मुंगफली का कोलेस्टरॉल से क्या कने के लिए केवल सिंटम्स के अनुसार इलाज करवाने से बात नहीं बनेगी इसलिए बिमारी के लक्षन का नहीं मूल कारण का इलाज करवाने की जुरूत है जीवा आईरुवेद के 400 से भी अधिक डॉक्टर्स और हेल्थ एक्सपर्स 40 लाग से भी अधिक पेशिंस का सफल इलाज कर चुके हैं स्वस्थ होने के लिए पहला कदम बढ़ाईए जीवा आईरुवेद से चुड़ने के लिए 0129-4040404 पर कॉल कीजिए यदि आप भी अपने रोगों का नेचुरल और सफल इलाज चाहते हैं तो बिमारी का पता लगने पर पहली बार में ही सही निरने लिजी और जीवा आईरुवेद से तुरंट इलाज शुरू कराई जीवा आईरुवेद में गंफीर रोगों का सफल इलाज किया जाता है अ आप देख रहे हैं संजीवनी सेहत की बात डॉक्टर प्रताप चोहान के साथ और अब वक्त है सेहत की संजीवनी का नौक्टर चोहान मुंगफली का कॉलिस्ट्रॉल से क्या कनेक्शन है तेकि मुंगफली जैसे ऐसे कोई बहुत देंजरस चीज नहीं है लोग समझते हैं कि साथ उसमें थोड़ा ओयल होता है तो कॉलिस्ट्रॉल बढ़ाएगा लेकिन एक अच्छे प्रोटीन का सोर्स है अ और думगफली के अंदर मोन अन्सैशूरेटरिड फैस होते हैं जो के हमारे बैल कोलेस्ट्रॉल जैसक existem ढलगा उसको कम करते हैं और इसके अलावा हो है मुंगफली में कुछ ऐसे असे तत्वथ हısı भी पाए जाते हैं जो क्कॉलेस्ट्रॉल को एब्सॉर्ब करते हैं तो इस तरह से रोस्टेट करके नमक डालते हैं तो भुनी हुई खाई यह कच्छी मुंफली आप जोए थोड़ा रात को भिगो दीजिए सुबह उसको आप या तो पेश्ट बना करके खा सकते हैं ऐसे उसको चबा करके खाई हलका उसको उबाल करके भी सेवन करें तो आपको काफी फाइदा होगा शक्ती भी देगी और आपके कोलेस्ट्रोल को भी नहीं बढ़ाएगी डॉक्टर चोहान आपका बहुत-बहुत शुक्रिया तो सेहत बनानी है तो सेहत का नंबर मिलाएं और अपनी कॉल को रजिस्टर कराएं जीवा सेहत का नंबर है 0129 4040404 अगर सेहत से जुड़े आपके सवाल हैं तो इमेल करें जीवा की इमेल आईटी है info.jiva.com आप फेस्बुक के जरीए भी जीवा से जुड़ सकते हैं जीवा की फेस्बुक आईटी है www.facebook.com और यूटीव पर जीवा शोज देखना ना भूले और आज ही जीवा का यूटीव चैनल सब्सक्राइब करें जो है www.youtube.com सेहत मन्द रहने के लिए आईवेद से चुड़ना, अच्छा खाना, अच्छा सोचना और हर दोस संजीव में देखना बेहत जरूरी है कल फिर होगी सेहत की बात डॉक्टर चौहान के साथ, नमस्कार Modern Ayurvedic Hospital, जीवा ग्राम में आपका स्वागत है जीवा ग्राम को ना केवल NABH से मानिता प्राप्त है, बलकि ये स्वास्थ एवं परिवार कल्यान मंत्राल है भारत सरकार के CGHS यानी Central Government Health Scheme के पैनल में भी शामिल है 2016 से अब तक जीवा ग्राम ने लभग एक लाग से भी जादा रोगियों का उपचार किया है और उन्हें एक नया जीवन दिया है जीवा ग्राम में जीवा आयुरवेद के 30 से भी अधिक वर्षों के उपचार का अनुभव शामिल है ये एक प्रीमियम आयुरवेद ट्रीट्मेंट और्गनाइजेशन है जिसमें 300 से भी अधिक डॉक्टरों की एक टीम है जीवा ग्राम भारक के चुनिंदा आयुरवेदिक अस्पतालों में से एक है यहां मल्टी स्पेशलिस्ट सीनियर डॉक्टर्स की एक टीम है यहां के एक्सपर्ट्स ने जीवन शैली से संबंधित बीमारियों और उम्र के साथ बढ़ने वाले जटिल रोगों से पीडित रोगियों को भी सफलता पूरवक उपचार प्रणान किया है जीवा ग्राम पारंपरिक वैदिक फीचर्स और सभी आधुनिक सुविधाओं के मेल से बना है जीवा ग्राम आयुर्वेदिक उपचा पंच कर्म चिकित्सा के साथ ही अन्य उपचार भी प्रणान करता है जैसे की प्राकृतिक चिकित्सा, राग चिकित्सा और रिफ्लेक्सोलोजी आधी जीवा ग्राम के सीनियर डॉक्टर्स की तीम को आयुर्वेद की जानी मानी हस्ती डॉक्टर प्रताप चौहान के मार्ग दर्शन में ट्रेंड किया गया है जिन्होंने व्यक्तिगत द्रिश्टिकून के जरिये रीड की हड़ी, तंत्रिका संबंधी रोग, जोडों के रोग, तवचा रोग और एंडोक्राइनल रोगों का सफलता पूर्वत उपचार किया है ये उपचार पूरी तरह से आयुर्वेदिक उपचार, आहार और जीवन शैली में परिवर्तन पर आधारित है ये सभी उपचार योजनाई, विशेशग्यों द्वारा आपके साथ गहन चर्चा के बाद ही बनाई जाती है जीवा ग्राम आपका उपचार करता है, ये आपको इलाज के बाद भी भविश्य में स्वस्त रहने के जरूरी टिप्स भी देता है और आपको सशक्त बनाता है आज ही संपोर्ण उपचार की ओर अपना पहला कदम उठाएं और कॉल करें 9319 227 333 पर झाल झाल